हलो गाईज, आज हम सिखेंगे degree 2 कैसे radian में convert करते हैं तो उसके लिए basic सा formula याद रखते हैं अगर x degree दिया है, radian में convert करना है तो x के साथ pi by 180 multiply कर लो, ठीक है? और कुछ चीज़े याद रखो, that is 1 degree is equal to 60 minute and 1 minute is equal to 60 second तो एक question करके देखते हैं तो हमें degree to radian करना है तो सारे चीज़ को हमें degree में पहले convert करना पड़ेगा तो यहाँ पर second minute भी दिया है, second भी दिया है तो पीछे से करते हैं that is second को minute में convert करते हैं फिर minute को degree में, फिर degree को radian में, ठीक है? तो इसको 5 degree, 37 and 30, second को मैं लिख सकता हूँ 30 upon 60 minute मैंने क्या किया है, 60 divide कर दिया second को minute में करना है, तो 60 divide कर दो ठीक है, तो जैसे ही करते हैं तो यह 5 degree, 37 and half हो जाता है, half minute यहाँ हम लिख सकते हैं, 5 degree, 75 by 2 minute ठीक है, अब इसको degree में convert करना है तो again क्या करना है, 60 divide कर दो ठीक है, so 5 degree, 75 by 2 into 60 तो 15 5s हा, 15 4s हा, तो clearly वहा 5 and 5 by 8 तो 8 5s हा 40 plus 5, that is 45 by 8 degree हो गया ठीक है, अब degree आ गया, तो radian में convert करना है तो हमें क्या करना है, 5 by 180 multiply करना है ठीक है, तो 45 1s हा, 45 4s हा, so clearly हो गया 5 by 32 radian, ठीक है, अगर यह समझ भाया है, तो दूसरा question करके बताओ, that is 39 degree, 22 minute, 30 second, ठीक है, so इस तरह के वीडियो के लिए, set